आज आपके साथ हम अचार का एक ट्रेडिशनल तरीका शेयर करने वाले हैं जो कि एकदम परफेक्ट है और ये अचार आपका कभी भी ख़राब नहीं होगा, इसमें कोई साल की तो कोई गारंटी ही नहीं है क्योंकि ये अचार कभी ख़राब नहीं होगा। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने कच्चे आम ले लिए हैं। वज़न में देखेंगे तो ये दो किलो से ज़्यादा है, यानी कि सवा दो किलो आप समझ सकते हैं, ढाई किलो नहीं है ये। तो ये कच्चे आम आपको फ्रेश लेना है, एकदम ताज़े आम का इस्तेमाल करना है इस अचार को बनाने के लिए और इसे पानी से काफ़ी अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा। आम कहीं से कटा फटा या दागी नहीं होना चाहिए, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा, क्योंकि जब हम अचार बनाते हैं तो अगर सारी चीज़ें आप परफेक्ट ध्यान में रखकर बनाएंगे ना तो आपके अचार को ख़राब होने की जो गुंजाइश होती है वो काफ़ी कम होती है। तो ये तो हो गई एक बहुत ही ज़रूरी बात। और इसका जो पीछे का ये पोर्शन होता है ना, इसे आप कट करके हटा दीजिएगा, जो ये बिंदी की तरह आपको दिख रहा है ना, क्योंकि अगर ये हाथ में थोड़ा सा भी लग जाता है ना तो कभी-कभी हाथ में ना दाग जैसे हो जाते हैं। तो आम को हमने कट कर लिया है, इसकी जो कटिंग है वो आप अपनी पसंद के अनुसार छोटी बड़े लंबे जैसे आप कट करना चाहते हैं अचार को, उस तरीके से आप कट कर सकते हैं। तो मैंने इस तरीके से रखा है। बहुत बड़े भी इसके जो टुकड़े होते हैं वो भी अच्छे नहीं लगते, बहुत ज़्यादा छोटे हों तो फिर एक बार चल जाता है। तो अब यहाँ पर क्या करना है, इसे हमें धूप में रखना है तकरीबन एक से डेढ़ घंटे के लिए, इससे ज़्यादा नहीं रखना है। क्यों ज़्यादा नहीं रखना है वो मैं आपको वीडियो में आगे बताती रहूँगी। जो इसका छिलके वाला हिस्सा है ना, उसे नीचे रखना है, उसका, उसको नीचे की तरफ करना है। जो इसका पल्प यानी कि जो गूदा होता है उसका ऊपरी भाग इस तरीके से ऊपर होना चाहिए। इससे क्या होता है, इसका जो मॉइस्चर होता है, जो पानी होता है आम का, वो काफ़ी हद तक सूख जाएगा, तो आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। और तो चलिए पहले इसे हम सूखने देते हैं, फिर दिखाते हैं। तो ये देखिए, इस आम को मतलब कटे हुए आम को ना केवल हमने एक घंटे के लिए रखा था, एक घंटे से ज़्यादा आप इसे मत रखिएगा। तो देखिए एक घंटे में बहुत ज़्यादा ये नहीं सूखा है, बस इसका जो पानी है वो सूख चुका है, हल्के हल्के से जो छिलके हैं मुड़े मुड़े आपको दिख रहे होंगे। तो अब बारी आती है इसमें हल्दी पाउडर ऐड करने की, जो कि हमने दो चम्मच के जितना ऐड किया है। और ये जो नमक हम यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं ये तीन बड़े चम्मच के जितना है। तो नमक और हल्दी इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से पहले मिक्स करेंगे। नमक और हल्दी जब आप मिक्स करते हैं ना, तो अचार को ये काफ़ी सेफ रखता है, प्रिजर्वेटिव का बहुत अच्छा काम करता है ये। तो अब इसमें नमक और हल्दी को हमें मिलाना है और मिलाने के बाद आपको क्या करना है ना, आपको इसे रात भर के लिए इसको ढक कर ऐसे ही छोड़ देना है। और ये प्रोसेस थोड़ा सा लंबा है, लेकिन एकदम ट्रेडिशनल इसका तरीका है, एकदम परफेक्ट आपका अचार बनेगा। और आप इसे पाँच साल तो छोड़िए, दस साल भी रखेंगे ना तो भी ख़राब नहीं होगा। तो चलिए अब इसे हम ढक देते हैं और इसको रात भर के लिए हमें ऐसे ही छोड़ देना है। फिर नेक्स्ट मॉर्निंग आपसे मिलते हैं और आपको दिखाते हैं क्या हाल है।
तो ये देखिए, रात भर के लिए हमने इसको ढककर छोड़ दिया था और अब देखिए कितना सारा पानी इससे रिलीज़ हुआ है। क्योंकि जब ये आम है, नमक के संपर्क में आता है ना तो बहुत सारा पानी रिलीज़ होता है, क्योंकि आम में भी पानी होता है और नमक की वजह से ये पानी और ज़्यादा निकलता है इससे। तो देख सकते हैं ना कि ये जो पानी है, ये अचार को काफ़ी ख़राब करता है। तो इस पानी का इस अचार में कोई काम नहीं होता है तो ये पानी को हमें फेंक देना होता है। तो चलिए अब इसको पानी से हम बाहर कर लेते हैं मतलब इसका जो पानी है उसे हम हटा देते हैं और इसे छान कर दूसरे बर्तन में शिफ्ट कर लेते हैं हम। और ये पानी तो आप ज़रूर से फेंक दीजिएगा। ये देखिए कितना सारा पानी निकला है ना तो काफ़ी हद तक इसमें नमक और हल्दी भी निकल जाते हैं। ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हाँ कुछ हद तक निकल जाएगा। तो अब क्या करना है आपको, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये प्रोसेस थोड़ा लंबा ज़रूर होता है, लेकिन ये अचार बनाने का जो तरीका है वो पुराने टाइम से ही चला आ रहा है। तो अब इसको हमें वापस से धूप में रखना होगा और अब इसे आप दो से तीन घंटे के लिए बढ़िया से धूप में रखकर सुखा लीजिएगा। धूप नहीं आती है तो आप पंखे की हवा में रख दीजिए तीन से चार घंटे के लिए, काफ़ी अच्छे से सूख जाएगा। लेकिन ये वाला प्रोसेस, ये वाला स्टेप आप ज़रूर से कीजिएगा। तो चलिए इसको सूखने देते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आएगी ना तो वीडियो को लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो जब तक ये सूखता है हम मसाले देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने दो चम्मच के जितना लिया हुआ है मेथी दाना और ये तरीका थोड़ा सा अलग है। और ये हमने ली है पीली वाली सरसों, यानी कि जो आप बहुत लोग इसको राई भी शायद बोलते होंगे पीली वाली, लेकिन हमारे यहाँ पीली सरसों बोलते हैं, इसको राई दूसरे को बोलते हैं। तो अब इन मेथी और राई को मतलब सरसों को क्या करना है ना, थोड़ा सा हमें रोस्ट करना है, ज़्यादा नहीं, बस इतना इसे गर्म, एक तरीके का आप समझ लीजिए कि आपको इसे गर्म करना है। आप इसको हाथ से ईजिली टच कर पा रहे हैं ना, बस इतना ही। उसके बाद गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। मेथी और ये जो पीली सरसों है इसको जो है ठंडा करने के बाद मिक्सी के जार में डालकर और इसको हम दरदरा इसका पाउडर बनाएंगे। ध्यान रखिएगा फाइन पाउडर नहीं बनाना है, दरदरा पीस लेना है। देखिए कुछ इस तरीके का इसको हमने पीसा है। टेक्सचर देखिए, काफ़ी इसमें आपको बड़े चंक्स भी दिख रहे होंगे ना, काफ़ी पार्टिकल्स मेथी और सरसों के दिख रहे हैं। और अब इसको साइड में रखते हैं और यहाँ पर हमने लहसुन लिया हुआ है पचास ग्राम के जितना। तो अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो कोई बात नहीं, लहसुन को आप स्किप कीजिएगा, खाते हैं जो ज़रूर से डालिएगा क्योंकि अचार में लहसुन काफ़ी अच्छा लगता है। तो लहसुन को भी हमने क्रश कर लेना है। और आम जो है उसको हमने तीन घंटे के लिए रखा था और तीन घंटे में देख सकते हैं काफ़ी हद तक ये सूख चुका है, कलर बहुत ज़्यादा इसका चेंज नहीं हुआ है। तो आम को जो सुखाने का तरीका है इसको मैंने दो तरीके से, मतलब इसके दो स्टेप किए हुए हैं। और ये देखिए थोड़ा सा नहीं ये सॉफ्ट भी हो गया है क्योंकि रात भर के लिए छोड़ कर रखा था, तो मतलब टोटल इसमें एक से दो दिन का टाइम तो लग ही गया है ना। और नमक जब पड़ता है तो चीज़ें जल्दी से सॉफ्ट भी होने लगती हैं।
तो अब इसमें हमने जो मेथी और सरसों को पीस कर रखा वो डाल देते हैं और अब इसमें हम डाल देते हैं भुना हुआ जीरे का पाउडर हमने डाला है जो कि तीन बड़े चम्मच। अब इसमें डालेंगे सौंफ। तो साबुत सौंफ है, कोई रोस्ट नहीं करना है, कोई पाउडर नहीं बनाना है, दो बड़े चम्मच सौंफ डालना है। और अब हमने डालना है कलौंजी यानी कि मंगरेल, ये हमने दो चम्मच डाला है। काश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे दो चम्मच, रंगत काफ़ी अच्छी आती है अचार की। और तीखे के लिए ऐड करना है आपको क्रश की हुई सूखी लाल मिर्च यानी कि दरदरी कुटी हुई लाल मिर्च। ये आप अपना जितना तीखा खाते हैं उस हिसाब से आप एडजस्ट कीजिएगा इसे। नमक डाल देते हैं, ध्यान रखिएगा नमक हमने पहले भी डाला था, लेकिन आम काफ़ी खट्टा है ना तो नमक थोड़ा सा इसमें जाएगा ही। और ये जो लहसुन को क्रश करके रखा है वो डालेंगे। और अब क्या करना है ना, इन सारी चीज़ों को हमें करना है बढ़िया से मिक्स। तो इसे क्या करना है, काफ़ी अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए ताकि जो भी हमने इसमें चीज़ें ऐड की हैं ना, वो बढ़िया से इस पर कोट हो जाएँ। और आम ये वाला अचार ना, ये सूखा अचार बनता है, बहुत ही गज़ब का लगता है। ट्रस्ट में गाइज़ एक बार आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा इस तरीके का। सूखे अचार की भी हमने रेसिपी अपने चैनल पर अपलोड की है, उसको आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया है, तो उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और उम्मीद करते हैं कि ये अचार की रेसिपी भी आपको बहुत पसंद आएगी। तो सारे मसाले काफ़ी अच्छे से कोट हो चुके हैं। तो अब इसमें डालना है सरसों का तेल, जो कि हमने ये एक कप पूरा भर के नहीं लिया हुआ है। तो सबसे पहले हम इसमें तेल को ऐड कर देते हैं। तो आधे कप ही हमने तेल डाला है और ये देखिए इतना बचा भी लिया है। आधे कप से कम ही डाला है क्योंकि एक कप पूरा भरा हुआ तेल नहीं था। और अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और जो कप की साइज़ है ना, वो इसमें ढाई सौ ग्राम के जितना सरसों का तेल आता है। तो इसमें तेल आपको बहुत ज़्यादा डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो आधे कप से कम तेल का इस्तेमाल किया है, उसके बाद सारी चीज़ों को मिक्स कर ली है और कोटिंग देखिए बहुत ही बेस्ट हो चुकी है, मतलब बहुत ही अच्छे से प्रॉपर कोटिंग आ चुकी है। तो अब इसे क्या करना है, इसका जो तरीका है, अब इसका जो तरीका है थोड़ा सा क्या करना है ना, अब इसको हम लेकर आ गए हैं धूप में। तो अब इसे हम धूप में रख देते हैं और एक से दो दिन के लिए, और इसे हमें ढक कर रखना होगा। तो कॉटन का कोई पतला कपड़ा आप ले लीजिए और उससे ढककर आप इसे रखिएगा। इससे क्या होगा ना, जो हमने इसमें खड़े मसाले डाले हैं ना, वो धूप में जब, धूप की वजह से जब स्टीम, जो धूप की स्टीम होती है उसकी वजह से जब ये मसाले अच्छे से कुक होते हैं ना, तो उसका जो टेस्ट है, उसका जो टेक्सचर है, वो एक अलग ही लेवल पर होता है। तो इसको हमने धूप में दो से तीन दिन रखा हुआ था, मतलब तीन दिन के लिए इसको कॉटन के कपड़े से ढक कर रखा था। और तीन दिन में देखिए इसका कलर भी चेंज हो चुका है, मसाले भी काफ़ी अच्छे से इसमें भर चुके हैं, कोट हो चुके हैं। और देखा आपने कि इसमें आपको बहुत ज़्यादा तेल भी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अचार का कलर देखिए, टेक्सचर देखिए, बहुत ही मस्त लग रहा है। तो अब इसको स्टोर करने के लिए कांच के कंटेनर का ही हमेशा इस्तेमाल कीजिएगा, ये मैं आपको अपने हर वीडियो में बताती हूँ ज़रूर से।
तो इसको बढ़िया से साफ़ करके आधे घंटे के लिए धूप में रख दिया था और उसके बाद क्या करना है, अब हमें अचार को इसमें अच्छे से भर लेना है। तो ये आम का सूखा अचार है, आप इसे दबा कर अच्छे से भरिएगा, बॉटल में, कंटेनर में बिल्कुल भी स्पेस नहीं होना चाहिए। तो उम्मीद करते हैं कि ये अचार की, सूखे अचार की रेसिपी आपको आई होगी पसंद। तो वीडियो को लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। ये तरीका थोड़ा सा लंबा ज़रूर है फ्रेंड्स, लेकिन ये सच में बहुत ही मस्त अचार बनता है और ये अचार कभी भी ख़राब नहीं होता है। ना इसमें आपको विनेगर डालने की ज़रूरत है, ना ही कोई सिरका, ना ही कोई प्रिजर्वेटिव। तो देखा आपने कि ये सूखा अचार, हाँ इसका प्रोसेस थोड़ा सा लंबा ज़रूर है, इसे मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा आसान है, लेकिन कलर बहुत ही मस्त लग रहा है और ये अचार खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो धूप में अगर आप रखना चाहते हैं तो उसके बाद भी एक से दो दिन के लिए रख सकते हैं, पर ये अचार काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है, खाने के लिए एकदम परफेक्ट रेडी है। तो ट्राई कीजिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। और हाँ, अगर आप इसमें तेल डालना चाहते हैं ना, तो तेल को इसमें अच्छे से ऊपर तक भर दीजिएगा। तेल की एक लेयर अचार के ऊपर होनी चाहिए, फिर वो भी आपका अचार बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाता है। और साफ़ सफाई का अचार में विशेष ध्यान रखना होता है, तो काफ़ी अच्छे से बॉटल को ऊपर से क्लीन कीजिए, फिर उसका ढक्कन लगाइए और मस्त इसको अच्छे से स्टोर कीजिए। तो अच्छा लगा होगा तो शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।